आप देख रहे हैं कर्तव्य एवम निष्ठा का बयान, साहित्य और संस्कृती का बयान, सम्ता की आवाज बयान टीवी आज से 83 वर्ष पहले एडवोकेट नंद प्रसाज जी का जन्नम मनोरा जिला नैनी ताल में हुआ था वे एक जाने माने उत्राखंड के वकील थे रानी खेट तहसील के अंतर गत कलपटा छेतर में स्वाणों ने 16 सिल्पकार को जिन्दा जला दिया प्रसाज जी के नेतरत में 18 मार्च 1980 को विरोध प्रकट हुआ जगे जगे जन आक्रोश रूपी सभाओं को आयोजन हुआ 9 माई 1980 को सिल्पकारों की बरात पर स्वाणों ने हमला बोला प्रसाज जी के नेतरत में 18 माई 1980 को मौन जलूस निकला नंद प्रसाज एडवोकेट में 1989 में सोशित मुक्ती संगठन हलद्वानी नेनिताल में बनाया था संगठन का दुत्ते वे तृत्ते अधिवेशन 14 वे 15 दिसंबर 1991 को रामलीना मैदान हलद्वानी में हुआ 18 परवरी 1996 को टैगोर हाल दिल्ली विश्य विद्याले में एक विचार गोस्टी हुई जिसकी अध्यक्ष्टा माननिय नंद प्रसाद एडवोकेट जी ने की अपने अध्यक्ष्णिय भाशन में प्रसाद जी ने कहा कि सामाजिक क्रांती के साथ-साथ राजनेतिक जागरती जरूरी है आर्थिक विकास के लिए शिक्षा को सिल्पकार प्रात्मिक्ता दें अंद विश्वास वे पाखंड से दूर रहें वैज्यानिक ड्रश्टी कौन अपनाएं दलित उत्पीरन के लिए अपनी संगठन सक्ती को मजबूत करें जैबीम साथियों मेरे साथ उत्राकंड के जाने माने समाच चिंतक, सिक्षा बेद, प्रसासक करशन गोपाल जी हैं उनका संबंद एड़ोकेट डंद प्रसाद जी से लंबे समेश से रहा जो एक जाने माने उत्राकंड के आंदोलनकारी रहे और उनका हाई कोट में एक विशेश रूप से प्रत्य निरित भी रहा जानते हैं गोपाल करसंजी से एड़ोकेट डंद परसाद जी के बारे में शर्ग आपका एड़ोकेट डंद परसाद जी के साथ संपर कब और कैसे हुआ? कैसे और कब दोनों बहुत महत्कून प्रस्न है मैं जब अल्मोरा इंटर पोलेज अल्मोरा में विज्ञान का छात्र था तो जोब्थ का जब रिजर्ट आया हम रिजर्ट देखें अल्मोरा की बाजार में निकले समचार पत्रों को देखने के लिए तो दो तीन साथी में साथ थे उस समय जिनका भी रिजर्ट इंटर्मेटिक का अना था ये तो आर्शाय का था और एक विज्ञान का था तो उन्हाने गिनार रिजर्ट देखें वे ये कहा समाचार पत्र में वो ग्राम मनोरा जिला नैनिताल का एक छात्र है नंद प्रस्राथ इसका नाम है वो द इंटर्मेट में भी उसका साइंस विशय है और उसमें भी उसका इस्टिंटिंट होगा और कई विशय मों होगा तो आप देखिए तो मैंने समाचार पत्र हम लोगों ने देखा तो मास्ताव में धन्द प्रसाथ उनका पैमिश्ची, फिजिक्स, मैथमेटिक्स और इंगल कई विशयों हों के डिष्टिंटिंटिंटिंग्श्ग साथ इंगले आप अप घट्ष और उसमें घथा तो जब भी मैने उनको नहीं देखा था एवल एक मात्र अपन लोगों के पहने का तो जब अच्जिक्स में देखा तो मेरे एक जिम्यासा पहला हुई कि मैं इंटि सब्सक्राइब करने के बाद DSB Government College ने निताल में बीस्टी में एडमिशन लोगा, तो ने निताल तो मैंने जाना ही है, तो मुला भार भी जाएगी, तो इस फ्रोकार से उनके विशन मुझे जानगा भी मिले, और फिर में, बीस्टी में एडमिशन लेएं के लिए DSB Government College ने निताल गया, एडमिशन ले लिया था, और वो, उन्होंने भी एडमिशन, नंदर साथ जी के भी ले लिया था, और जैसे भी छात्रों में हुआ करता था, परिशय बगरा, मैं कोई खास वो नहीं तबजी कुशी को देता था, मैं यही देखता था कि यह चात्र, यह साथी हमारे, किस रकार से इन्होंने स्टडी की है, और तो उनसे मैंने कुश जानुकारी कुशन मैंने स्वहिं बदाया, मैंने जाएं बदाया, उन्होंने कहा कि मैं एक दाजी मेले, एक पॉंट्रेक्टर के आंटरक्स और वो पादान श्रीकोटी और अंगरी भी इती नहीं कि, तो मैं चूशन करवा करके, चूशन करा करके यही अपनी कुश इनकों का जरिया बना जिया करता था, तो इसका पाचा कि पराई का मैं एक टाइम टेबल बनाता था, सुवह सबसे पहले बूठ करके, जैनिक चाजिया से कि, वो एक प्रतिवा साली चाति थे, उन्होंने साथ-साथ सामाजी एँन मैंनी पहले छोटे कालिकमों में भाग लेना सुवह गया था, और उस समय ततकालीन एल्गेम गंगाराम जी थे, गंगाराम जाटो, तो उन्होंने कोई एक ड्रामा रखा था, उसमें पूर्ब हमा मुछे मंद्री और कांग्रेस के भहत बड़ी नेता, कोई मलब फंच अभी आये वेते उसका, उन्होंने सामाजीक जो गूप रेखा थी, उत्राखंड़ा सारे देश में न्होंने नाटक के बढ़ा हो, करके थी, हाई थी मुल्णाराम जी से, उन्होंने कूशा, मुछे मं कि ये चात्र कांग है, को उन्होंने परशे दिया था, तो काफी परढ़ा भी थी हुए थी, उसकी बात थी BSC और दक्टर बावा साब के आंगोदन एक तरफ उनको प्रेडित करने का से ही, स्वागी परी नेवरत कहना जाई ही, बाद में वो KDM, DM और उत्रम देश में तो उनको जाता है, तो नहोंने उनको बावा साब, Dr. Ambedkar, Dr. Ambedkar, बावा साब, Dr. Ambedkar, एंट इस मुव्मेंट के धनजय के शिराव, गंगा राम जी ने दी थी, और दूशा, गौतम बुद्ध और उनका धर्म, ये पुस्तव भी थी, तो इन दोनों पुस्तवों को पड़ करने उनके जीवन में और ज्यादा समाज के प्रती लगन से आम करने की पेरणा मिली और जो सूर्च अनने साथ में जीवन से ही इस कारी को सुर्व कर गया, तो परियान ये हुआ कि उनके इंटरमजेट में तो अच्छे माउस थे, वो निर्विक वक्ता थे, और थे, उनको डिस्ट लेबल और और ये आयर लेबल पर यहने बाद दुदात प्रती हुए था, मैं काफी कप्स और मेरिल मिले हुए थे, और ये, इससे उन्होंने ये निश्य कर लिया था कि मैंने सरकारी नौ भी नहीं करनी है, केवल एक मात्र समाज सेवा और बाबा साथ के आंदुन कोई आगे बढ़ाने के लिए मैंने करना है, तो वो फिर B.H.C. मैं उन्होंने भी साइंस लिया, मैंने भी साइंस लिया था, तो B.H.C. मैं कुछ ऐसा था कि अपनी वक्ता होने के कारण सामाजिक, जो कुलिक्यां और सामाजिक जो जवहार था, अनिश्य वर्मों के साथ, उसके प्रत्री वो बोलते थे, और काफी आप्रामा ग्रूप से बोलते थे, तो प्रेगां में के प्रेक्टिकल में उनके मार्स जो हैं जिरा दिये कहे थे, तो फिर B.H.C. तो उन्होंने कर लिया था, फिर भी अच्छे अंकों से किया, तो उन्होंने निश्य किया कि मैंन साइंस नहीं लेनी है, क्योंकि इसमें प्रेक्टिकल है, और प्रेक्टिकल में में तो बोलूँ, मेरी भाषन है, उन्होंने कोई मैं संव्यवता नहीं कर सकता हूं, तो उन्होंने मैं से लिया था, तो इतने प्रतिवास आली थे, साथ-साथ चूशन करके भी अपनी जिन मात्र वो मात्र से रह गया था, तो फिर उन्होंने जबकि उनको, मैं कई बार इस चीज को कह चुका हूँ, उन्होंने किता जी को, कुछ समय के तब काले महरत के घरमांदू के, पंडिक बोईंगला पंदू, उन्होंने किता जी को बुला करके, आपका लगणा बहुत जबासाली है, अच्छा ओरेटर है, यही हो रायनी की का आना चाहते हैं, यह जदी आई-एस में बढ़ाएं पहले तो यही गाहनों ने, आई-एस में बढ़ाएं, और आई-एस हो पिजार कर जाएंगे, और यही उन्होंने सर्विस नहीं कर दी है, तो यही दो पिटल को उन्होंने दिये छे, उनके पिताई से आपके अपने बेटे को घ्ला करके आवर्ण कर दो पात कर दो, उनके धिलाजी ने घर्दयों को गुलादर करके खाहा है, ज़िए ऐसी बात कर दो उन्होंने बढ़ाएं, नहीं किशी गवाव में नहीं रहना चाहता हूं, पिता और पुत्र में कुछ ऐसा है, मद्वेशा हो गया, और सुबह सुबह अपना पूपना गाउं में बेटे का अपने जाया है, नहीं कि अपने जीवन में बाबा साहब के आनलन को बाबा साहब की जीवनी को ही उतारने का प्रयास किया, तब उन्होंने फिर MSC करने के बाद, लग लगनों से LLB जोइन किया और LLB किया, LLB के बाद LLM में भी उन्होंने प्रवेश लिया था, LLM में भी फस्तियर में कुछ इंडियन कंस्ट्यूशन और डिमोग्रेशिकर कुछ प्रफेशर के साहथ हुजी, मतलब जा है कि वार्तालाब ऐसा हुआ कि उन्होंने प्रफ फस्तियर नहीं हो पाया कि लिया तो नोने कि छो या ने निताए कुछ नोने बार जोइन कर ली और बार को उन्होंने को अच्छा है, तो के एडवोकेट थे, नवीन चंज पंस थिले, और डी के पांड़ेवी थे, तो उन्होंका बड़ा संगे ठीम है, और नोने बड़े अच्छे मिल्की से, थिर वो वहाँ पर गवर्मेंट एडवोकेट भी हो गेड़ेवी और उत्तरप्रदेश के तब नारेंदर किवारी उस समय बाज में मुख्यमंत्री हो गे, उन्होंने उनको टेलिफॉन से अपने पीए को कहा थि भई, उनको बुलाओ नंदू को, पाणने नारंदत टिवाली बाज गेड़े, वह नन्दू को कहा किया, उन्होंने प्रप्रतिये ने कौन किया, और कहा साहब आप से बात करना चाहते हैं, बहुसे इन बात हो गए, नीने बैखुमा नंदू तुम्हें जिम्मिदारी शुद्रें सुल्देश है हैं, तो कि में प्रतिक स्वार्टों के देख करके मैं उनसे बगा तलभावी के बाद के मेरा विस्सा भी हुजा था तो मेरे सर्गीष के जाने के दिजार में में मेसी करके मिनेश्ट आइनेश्ट जॉइन की थी तो तब तो मैं खुद चाहरा था कि सब्सक्राइब करें लेकिन पारिवारी परशी कि वहां था तो उनका सारा जीवन बावा साथ की मिशन के प्रतिय है समगते बिल्कुल डी जूर जिस तरीके से बावा साहर में कारी किये हैं उसी प्रकार से होने भी सामाजी हंदुरं को उत्राखंड के और फेराने का प्रयाज किया और और कभी भी बहुत ही इमांदार और स्वच्छ अभी के थे और उनका जीवन जो है छात्रों के लिए एड़ोकेट्स के लिए सामाजिक काली का अपने शात्रों के लिए अंदूल समय मांगता है और आज के युवास समय देना नहीं चाहेते ऐसी स्थिति में बावा साफ डाक्टर अमिड़कर आंदोलं कैसे बढ़ेगा आप में बगा महत्तपवन प्रक्ष्ट पुशा आज के हलात हम देखते हैं आज बावा साफ का मिशन जो है वो यह यह कहना चाहिए भाती राजी के बियावान जंगल में भटक बिया है बावा साफ चाहे वो राजी के आंगलों चाहे वो सामाजी को यह धार्मी को लोग में जिस प्रकार से बाबा साहर चाहते थे नवी योगों को प्रेवित करके समाज को सामाजिक राजदेतिक आर्थिक और धार्मिक लीदिसी स्वतंत्र करें वो नहीं हो पाने का कारण प्यक्तिकत लालच पद प्रतिष्टा और इमानदारी से काम न करना और जो भी कार्यावा करके है उसमें समाज को महतो ना देखर्टे है अपने को महतो देने लगें तो इस से बाबा साहब का अंक रिद्वा ना करें यदि समर्पित और जियागी को विद्वान हर शेत्र में विद्वान है किसी भी शेत्र में हो इस आंदुरन को अगर बढ़ाना चाहते हैं, तो उनको नीजी स्वात उनको त्यारना पड़ेगा, सारे भारत वर्ष के अंदर है, यह एक आंदुरन गठन करने के लिए ग्रामी लेबल से ले करके, ग्रामी लेबल, जिला लेबल और स्टेट लेबल, कारी करताओं को तैयार करना पड़ेगा, इस परिपेट्श में मुझे दॉक्तर वुवित राज का कालिग्रम भी मैंने देखा है, दॉक्तर वुवित राज किया था, उन्होंने प्रयाज किया था, और वो फिर आगे जाकरके, वो आप उसको क्योंकि खुल शेरूर कार सभी जातिवाद का शिकार है, तो उस जातिवाद के शिकार वो भी हो गए, क्योंकि यहां भी बिमिन्द जातिया हैं, आपस में एक तुल से जे साथ वेवार करते हैं, बाबा साथ ने तो ये कहा था, उचे कहे गए गंदा, मोहल्टे का गंदा पानी मेरे म मोहल्टे को आकर गंदा करता था, पहले तो मैंने ये गंदाजी साफ करने की कोशिश की, जब देखा कि एक गंदाजी साफ नहीं होचते ही, तो उची गिवार खरी करते ही, ताकि वो गंदी वहीं पढ़िये है, ताथ पर ये है, कि ये कूच इनी छोटा बड़ा, ये तो बाबा साह में कहा था कि अगर वे सोशित वर्ग में इसको समाप करना है, तो उसको ऐसा धर्म एक रहां करना चाहिए, जिए जाएच पाता हूँ. कोई सवाल ना हो तो इसके बाबा साह में बहुत बुत्य के धर्म, बहुत धर्म को धर्म किया था, और डार्टर उदीदराजी, इसकी मैं व्यक्किकत रूप से आया भी ज्यादा नहीं उनसे सिंपर कर पा रहा हूँ, या क्योंकि एज फेक्टर भी है, तो वो अगर चाहे मैं तो इस आंदर्म को बाबा साहब के फुट स्टेप कर पच छिल्मों पर चाहल करके आंदर्म को आंदर्म अदर्म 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 को देखें, युवा एक तो उन्होंने अपना लग्स से बनाया था, वो अपना टाइक के बिनाते, पढ़ाई का भी, और उसमें बिल्क अगर युवा पिली अपना टाइम टेबल बना करके, लक्ष बना करके, चाहे वो सर्विस का लक्ष हो, चाहे समाज सेवा का लक्ष हो, चाहे राजी की काहरे, पहले अध्यान करना बहुत दरूदी है, एक कानून के मरमग्य होते हुए भी महाने रिष्टी, जॉगवभी यह जो सभ्यव्ट इखे उनकी किराबल को पड़ेते हैं, इस बाइस से भी उन्होंने अपने को सशक्त क्या, जिर्ट तरगी से बावा सामने, अपने आपको पूल्न रूट से, यह आर्थिक रूट से, और विद्व रूट से, स्टली यहां जो चाहते थे लेकिन, लेकिन, नहुंने, मुझे घुद कहते थे, इस अप लोग सामने इन्पसृ तरगी के super itadmen, मिलेंगे में, मिलेंगी और मैंने जोईन किया और मुझे हमें ना तो शुक्या मिलेंगी हम सुबह वहां खोदो सामको पानी कियो तो ऐसा हमारा ज़्दाभ है तो इसलिए मैं नंद प्रसाद एड़ोकेट के जिर्म को बड़ा आदर से मानता हूं अपने चात्रों के लिए और सामाजिक कार्य करता हूं के लिए एड़ोकेट के लिए वह एक अगर निश्वार्त भाव से देखें हैं कि हमारे एक बियल आरिया है बियल आरिया हद्वानी में जो कि महां पर और इलेक्टिशिटी डिपार्टमेंट से यूनिन पे वह भी है नहीं नहीं था वह एड़ोकेट नंद पुषाद पुड़ा आदर से मांते हैं और बहुत सारे ऐसे जो में एड़ोकेट्स और आयाटियों और रिटायर हो गए हैं तो इस तरीके से जो निश्वार्त भाव से देखने वाजे हैं जिनके मर में कोई अहम की भावना नहीं है तो नंद सावकेट्स अध़केट्वाद कुग दुआ है झाल